दोस्तों, इस पार्टिकुलर वीडियो में हम लोग forkJoin समझेंगे। forkJoin क्यों यूज करते हैं। RxJS में बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑपरेटर है forkJoin। तो एक सिनारियो कंसीडर करते हैं। मान लीजिए कि हमारे पास Observable 1 है, Observable 2 है और एक और Observable, Observable बना लेते हैं। तो ये दो Observable हम लोग ऑफ ऑपरेटर यूज करके बनाए थे, तो इस बार हम लोग, अ, मैप ऑपरेटर, यहाँ पे फ्रॉम ऑपरेटर यूज कर लेते हैं, F R O M, from operator. तो फ्रॉम ऑपरेटर में दोस्तों यहाँ पे, अ, डेटा को एज ए आर्गूमेंट पास नहीं करते, बल्कि हम लोग एरे में पास करते हैं और इसको बोल देते हैं Observable 3। Now forkJoin क्या करेगा दोस्तों कि जितने भी Observable है, हमारे पास 3 Observable है इस समय, उन सारे Observable को वो कंबाइन करेगा और जो लास्ट इमिटेड डेटा है सारे Observable में से लास्ट जो डेटा रहेगा उसको कंबाइन कर देगा। तो let's see हम लोग कैसे यूज करेंगे forkJoin। तो हम लोग नॉर्मल यहाँ पे forkJoin लिखेंगे, just forkJoin, and then जितने भी Observable से डेटा आ रहे हैं एज अ आर्गूमेंट यहाँ पे पास करेंगे। तो कैसे पास करेंगे, तो O B one, O B one के अंदर Observable 1 रहेगा, O B two and then O B three. So तीनों Observable को as a argument forkJoin को हमने दे दिया। नाउ ये क्या करेगा, ज्वाइन करेगा। किसको ज्वाइन करेगा, तो जो भी इमिटेड डेटा है, जो लास्ट इमिटेड डेटा रहेगा तीनों में से उसको ज्वाइन कर देगा। डॉट सब्सक्राइब कर लेते हैं ताकि उसका आउटपुट हम लोग चेक कर सकें अपने कंसोल में। और पहला यहाँ पे कॉल बैक होता है दोस्तों, जो भी इमिटेड डेटा है उसको प्राप्त करने के लिए। तो मैं यहाँ पे एक कॉल बैक ले लेता हूँ, लेट से val and then console dot log something. Basically मुझे एक शॉर्ट फॉर्म में अगर लिखना पड़े तो मैं केवल कंसोल लॉग लिख दूं तो ये क्या करेगा दोस्तों, एक टाइप का कॉल बैक ही हो गया, एक इक्विवेलेंट है। अगर इसके जगह पे मैं ये लिख दूं, ये, अ, हमारे पास कॉल बैक लिख दूं कुछ इस प्रकार से, एंड, अ, ये क्योंकि इसमें वैल, अ, मैं वैल्यू स्टोर कर सकता हूं तो वैल लिख दिया, और यहाँ पे मैं रिटर्न, अ, मैं यहाँ पे कंसोल लॉग कर देता हूँ, कंसोल डॉट लॉग, और यहाँ पे हो गया वैल्यू। तो दोस्तों ये सिमिलर है, ओके, ये दोस्तों यहाँ पे सिमिलर है। तो I hope कि आपको समझ में आ रहा होगा। तो forkJoin, अ, क्या कर रहा है दोस्तों, यहाँ पे नोटिस कीजिए, जो हमको आउटपुट मिला वो ये मिला 6 12 एंड 12। क्यों? क्योंकि Observable 1 से वैल्यू जो मिला वो लास्ट एमिटेड डेटा 6 था, Observable 2 से लास्ट एमिटेड डेटा 12 था, और Observable 3 से लास्ट एमिटेड डेटा लेट से यहाँ पे 13 कर देते हैं।
तो थर्टीन हुआ, इसीलिए जो है एक आपको एरे के फॉर्मेट में सबको कंबाइन करके दे दिया। ये होता है दोस्तों forkJoin. बट इतना ही नहीं है, इसमें कुछ खास बातें भी हैं जिसे आपको जानना चाहिए। ओके, तो सपोज that Observable थ्री है, Observable फोर मैं ले लेता हूँ। Observable फोर, इस बार Observable मैं फ्रॉम और ऑफ ऑपरेटर से नहीं बल्कि न्यू कीवर्ड यूज करके मैं एक बनाया O B four. Now O B four को भी यहाँ पे कंबाइन कर लेते हैं, O B four, let see what will be the output. पर दोस्तों यहाँ पे कोई आउटपुट नज़र नहीं आ रहा है ओ बी फोर को। क्यों? क्योंकि कंडीशन ये है forkJoin में कि जो भी Observable है वो कंप्लीट होना चाहिए। ओके, कंप्लीट होगा तभी हमको आउटपुट देगा, अदरवाइज नहीं देगा। तो यहाँ पे नोटिस कर रहे होंगे, लाइक मैं नेक्स्ट डेटा प्रोड्यूस किया, set time, set interval, set time और इसको मैं रिमूव कर देता हूँ अभी के लिए। तो दोस्तों यहाँ पे नोटिस कर रहे हैं कि, अ, नेक्स्ट मेथड यूज करके Observable से वैल्यू इमिट कराया गया है वन टू थ्री, बट मुझे यहाँ पे नहीं मिल रहा है क्योंकि ये Observable कंप्लीट ही नहीं हुआ। जब हम इसको कंप्लीट कर देंगे तब हमको उसका डेटा मिल जाएगा। तो कैसे कंप्लीट करेंगे? Just Observable dot complete. दोस्तों जब मैं न्यू कीवर्ड यूज करके ऑब्जर्व, Observable बनाया हूँ तो इस कंडीशन में ध्यान रहे कि ये क्या होता है, एक टाइप का मैनुअल आप Observable स्ट्रीम जनरेट कर रहे हैं जिसमें नेक्स्ट मेथड यूज करके नेक्स्ट डेटा प्रोड्यूस कर रहे हैं, कंप्लीट करके Observable कंप्लीट कर देंगे। Observable कंप्लीट होने के बाद no any further data emit होगा, इसका मतलब यही है। तो देखिए Observable कंप्लीट हो गया। जैसे ही ऑब्जर्व कंप्लीट हो गया सिक्स ट्वेल्व थर्टीन और थ्री मिला। क्यों थ्री मिला? क्योंकि last emitted data O B four में थ्री था, इसीलिए यहाँ पे थ्री मिला। दो आप बोलेंगे कि ऑफ ऑपरेटर को कहाँ मैं कंप्लीट किया हूँ, तो दोस्तों ऑफ ऑपरेटर का प्रॉपर्टी ही है, वो अपने लास्ट आर्गूमेंट जो भी है उसको इमिट करने के बाद ऑटोमेटिकली स्वतः ही कंप्लीट हो जाता है। उसी टाइप से फ्रॉम ऑपरेटर, फ्रॉम ऑपरेटर भी अपने आप कंप्लीट हो जाता है, इसीलिए हमको उसका आउटपुट मिला। तो ये हो गया दोस्तों फ्रॉम, uh, forkJoin. बट इसी से सिमिलर मिलता जुलता एक और ऑपरेटर है जिसको बोलते हैं zip. Zip ऑपरेटर क्या करता है, लेट्स सी। दोस्तों यहाँ पे मैं zip डाला और यहाँ पे नोटिस कीजिए, मैं इसको रिमूव कर देता हूँ। दोस्तों यहाँ पे आप नोटिस कीजिएगा मैं zip यूज किया हूँ, ठीक है। Zip में ऐसा ज़रूरी नहीं है कि Observable कंप्लीट होना चाहिए। मैं एक बार रिमूव कर देता हूँ, देन फिर से सेव किया, लेट से ओके, तो दोस्तों zip में ऐसा कंपलसरी नहीं है कि Observable कंप्लीट होना चाहिए। वो क्या करेगा कि जितने भी Observable जो यहाँ पे एज अ आर्गूमेंट आप पास किए हैं वो Observable से फर्स्ट सभी का डेटा इमिट होगा तो उसको कंबाइन कर देगा, उसके बाद सेकेंड डेटा सभी का इमिट होगा उसको कंबाइन कर देगा। तो बेसिकली यहाँ पे क्या हो रहा है, हमको यहाँ पे थ्री, अ, एरे हमको मि-, मिला। थ्री एरे क्यों? क्योंकि, अ, हमको पहले Observable 1 से पहला डेटा इमिट हुआ, Observable 1, Observable 2, Observable 3, Observable 4, चारों Observable से जब पहला डेटा इमिट होगा और सभी का पहला डेटा कंप्लीट हो गया, इमिशन कंप्लीट हो गया, तो उसे कंबाइन कर देगा और उसको हम लोग को एक एरे फॉर्मेट में देगा। तो देखिए 1 7 7 1, देखिए 1 हो गया, पहला Observable 1 का पहला डेटा इमिट हुआ था 1, Observable 2 का पहला डेटा इमिट हुआ था 7, Observable 3 का पहला डेटा इमिट हुआ था 7 एंड Observable 4 का पहला डेटा इमिट हुआ था 1। इन चारों को कंबाइन कर दिया। उसी टाइप से similarly for the second emission and for the third emission. और फोर्थ वन के लिए दोस्तों यहाँ पे नोटिस कीजिएगा, Observable 1, 2 और 3 से तो फोर्थ डेटा इमिट हुआ है, बट 4 से नहीं हुआ है, 4 से केवल 3 ही डेटा इमिट हुआ है, इसीलिए हमको जो आउटपुट मिला केवल 3 मिला। क्यों? क्योंकि ये जो zip है अभी भी Observable 4 से फोर्थ डेटा का इमिशन का वेट कर रहा है। ओके, इसीलिए दोस्तों ऐसा हुआ। और यहाँ पे, अ, कंप्लीट, अ, का कोई ऐसा ज़्यादा सिग्निफिकेंस नहीं है। ये क्या करता है, Observable से, अ, जो भी जितने भी Observable हैं उससे इमिटेड डेटा को उसी ऑर्डर में कंबाइन कर देता है। ये हुआ दोस्तों zip। अब इसका यूज केस भी समझ लेते हैं। Zip का यूज केस कब करते हैं? मान लीजिए कि आपके पास, अ, मान लीजिए मल्टीपल एपीआई कॉल करना है, लाइक स्टूडेंट का data student, okay, and then teachers, उसका डेटा चाहिए और, अ, दोनों को कंबाइन करके डेटा चाहिए। कोई भी यूज केस हो सकता है जिसमें दोस्तों फर्स्ट Observable से जो वैल्यू आया और जितने भी Observable है उससे वैल्यू आ रहे हैं उसके, अ, फर्स्ट इमिटेड डेटा को कंबाइन करना है, तो उस कंडीशन में हम लोग zip यूज कर सकते हैं। forkJoin को हम लोग दोस्तों कहाँ पे यूज करेंगे? तो forkJoin का, अ, जो रियल सिनारियो दोस्तों होगा वो लॉग आउट के लिए हो सकता है। जब आप लॉग आउट करते हैं तो होना ये चाहिए, जब आप लॉग आउट करते हैं तो क्या-क्या ऑपरेशन होते हैं। सबसे पहले जो भी फ्रंट एंड में डेटा स्टोर है, लाइक लोकल स्टोरेज में होगा, उसको क्लियर करना पड़ेगा। देन, अ, मान लीजिए किसी सर्विसेज है उसमें प्रॉपर्टी यूज़र लॉगिन का फ्लैग अगर ट्रू है तो उसको फॉल्स करना पड़ेगा। ओके, तो मे भी आप बिहेवियरल सब्जेक्ट यूज कर रहे हैं या सब्जेक्ट यूज कर रहे हैं तो उसके प्रॉपर्टी को वो एक्चुअल में जो है फॉल्स करना पड़ेगा ताकि यूज़र लॉग्ड आउट हो जाए। तो ये सारे ऑपरेशन होते हैं। सो, और लॉग आउट कर रहे हैं तो अब बैकएंड को भी इन्फॉर्म करना पड़ सकता है कि यूज़र लॉग आउट हो गया है, ताकि लॉग आउट का डिटेल डेटाबेस में भी स्टोर हो जाए। तो ये दोस्तों प्रोजेक्ट के रिक्वायरमेंट के ऊपर डिपेंड करता है, बट यहाँ पे इस सिनारियो में इसका यूज हो सकता है। क्या होगा कि जब लॉग आउट करते हैं तो सबसे पहले हमको एक Observable है, वो Observable लेट से एपीआई कॉल किए लॉग आउट करने के लिए ताकि इसका इन्फॉर्मेशन बैकएंड में भी स्टोर हो जाए। तो वहाँ से रिस्पॉन्स आएगा, तभी आएगा जब Observable कंप्लीट होगा। तो पहला Observable कंप्लीट हो गया। दूसरा, लोकली जो भी डेटा स्टोर है, लाइक फ्रंट एंड में डेटा स्टोर है, उसको भी रिमूव करना पड़ेगा। तो वो रिमूव होने के बाद लेट से वो भी Observable था तो वो भी Observable कंप्लीट हो गया। तीसरा Observable हो सकता है कि आपके सिस्टम में जो भी फ्लैग हैं, वेरिएबल्स हैं, उसके वैल्यू को पहले पहले क्या था, इज यूज़र लॉगिन, उसका वैल्यू ट्रू स्टोर होगा, उसको फॉल्स करना पड़ेगा, तो फॉल्स करवाएंगे, फॉल्स करवा कर Observable कंप्लीट करेंगे। तो ये जब सारे प्रोसेस हो जाएंगे, सारे Observable कंप्लीट हो जाएंगे, तब यूज़र लॉग आउट होगा। तो इस कंडीशन में हम लोग forkJoin यूज कर सकते हैं। I hope कि आपको समझ में आ गया forkJoin क्या है और zip क्या है। फिर भी किसी भी प्रकार का डाउट है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you for subscribing the YouTube channel. Have a nice day.